तो सरकार ने जो कहा था कि हम 10 लाख नौकरी देंगे तो सरकार को इतना साल हो गया अभी तक नौकरी दिया नहीं। तो ये बात तो सत्य है कि आंदोलित तो होगा बच्चे सब, छात्र सब हो गए आंदोलित नौकरी के लिए। महिलाओं को नहीं घसीटना चाहिए, ये गलत बात है। महिला महिला का सम्मान होना चाहिए। सरकार अब रोजगार के मामला में फेल हो चुकी है। ये सरकार से उम्मीद करना भी लोगों को छोड़ देना चाहिए। अब नई सरकार का गठन हो और नई सरकार बिहार के अंदर आए और उसी सरकार से उम्मीद किया जा सकता है नौकरी का, चाकरी का या रोजगार का।
पूर्व सांसद व बसपा नेता साधु यादव हमारे साथ जुड़ेंगे, बात करेंगे। साधु जी, इन दिनों शिक्षक अभ्यर्थियों पर लाठी बरसाया जा रहा है। शिक्षक अभ्यर्थी जब बहाली की मांग कर रहे हैं, जब डोमिसाइल नीति लागू की मांग कर रहे हैं, तो पटना पुलिस पीटते हुए नजर आ रही है। क्या कहिएगा?
बेरोजगारी बहुत है। बेरोजगारी के कारण जो है छात्र आंदोलित हो रहे हैं और छात्रों ने अपना रोजगार के लिए आंदोलन चला रहे हैं नौकरी के लिए। तो सरकार ने जो कहा था कि हम 10 लाख नौकरी देंगे तो सरकार को इतना साल हो गया अभी तक नौकरी दिया नहीं। तो ये बात तो सत्य है कि आंदोलित तो होगा बच्चे सब, छात्र सब हो गए आंदोलित नौकरी के लिए। उनका डिमांड और मांग और आंदोलित होना जायज़ है।
महिलाओं को घसीटा जा रहा है,
महिलाओं को नहीं घसीटना चाहिए, ये गलत बात है। महिला महिला का सम्मान होना चाहिए।
दस लाख रोजगार का दावा कर रही थी नीतीश सरकार, तेजस्वी सरकार। यह कहा जा रहा था कि जब हमारी महागठबंधन की सरकार बनेगी तो दस लाख रोजगार दिया जाएगा।
सरकार अब रोजगार के मामला में फेल हो चुकी है। ये सरकार से उम्मीद करना भी लोगों को छोड़ देना चाहिए। अब नई सरकार का गठन हो और नई सरकार बिहार के अंदर आए और उसी सरकार से उम्मीद किया जा सकता है नौकरी का, चाकरी का या रोजगार का।
योग्य शिक्षक नहीं है, बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर का बयान आया है कि बिहार में योग्य शिक्षक नहीं है।
नहीं, ऐसा नहीं है। जो शिक्षक है बिहार के अंदर, लेकिन इन लोगों को पता नहीं है, मालूम नहीं है। जब उसका नौकरी देने का बात करेंगे तब ना जो शिक्षक आएंगे। अभी तो नौकरी देने का कोई सवाल ही नहीं उठ रहा है इन लोगों की तरफ से, तो कहाँ से लोग जो शिक्षक आएंगे।
युवा विरोधी है नीतीश सरकार।
बिल्कुल युवा विरोधी है। बेरोजगार <clears throat> इनके यहाँ ज़्यादा पनपा है, फैला है बेरोजगारी। तो सरकार चिंतित नहीं है रोजगार के प्रति और नौजवानों के प्रति, छात्रों के प्रति। सरकार जो है बेईमानी कर बरत रही है।
डोमिसाइल नीति जो है वो ख़त्म कर दिया गया। अब कहा यह जा रहा है कि बाहर के शिक्षक भी पात्रता परीक्षा में शामिल होंगे, बाहर के शिक्षकों को भी शामिल किया जाएगा। और देखा जाए तो एक लाख सत्तर हजार सीटें लमसम दी गई है बिहार सरकार की तरफ से और लाखों लाख संख्या बिहार में अभ्यर्थी।
सरकार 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 कानून और संविधान से चलती है। तो सरकार अपने कानून और संविधान के अनुसार ही जो है डोमिसाइल की बात किया है, ऐसा नहीं है, मतलब ठीक है उसमें भी, लेकिन हो तो होना भी तो चाहिए, चाहे इधर करो चाहे उधर करो, कर के दिखाना ना चाहिए। तो कर के तो दिखा नहीं रहा है, तो झूठे रोड पर चिल्लाने हल्ला करने से क्या फ़ायदा।
अभ्यर्थियों को लेकर साधु यादव अब क्या करने जा रहे हैं?
हमारा माने सहयोग रहेगा, जहां जो लोग सहयोग मांगेंगे हम सहयोग देंगे।
देखिए, अभ्यर्थियों के साथ हम हैं खड़े, तो वहीं साधु यादव ने यह साफ कहा है कि जो सहयोग होगा हम सहयोग देंगे। शिक्षक अभ्यर्थियों को लेकर लगातार बिहार सरकार पर निशाना साधे थे साधु यादव, तो वहीं क्या कुछ करते हैं आपने सुना। आप देखने वाली बात यह कि नीतीश सरकार क्या कुछ शिक्षक बहाली को लेकर करती है। लगातार अभ्यर्थी आंदोलनरत है, बहाली की मांग कर रहे हैं, तो वहीं डोमिसाइल नीति लागू करने की बात कर रहे हैं। और भी तमाम खबरों के लिए NBC 24 के साथ बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।